डेबिट कार्ड को एक्टिवेट कैसे करें। जो Virtual Debit card है Central Bank of India ने लॉन्च कर दिया है, जिस कार्ड को आ, सभी लोग अप्लाई करके ले भी रहे हैं। लेकिन इस कार्ड का मेन मकसद जो था यूपीआई पिन क्रिएट करना था या ऑनलाइन से शॉपिंग करना था तो या पेमेंट वगैरह करना था, जो भी डिटेल मतलब इस कार्ड में अगर पेमेंट्स वगैरह की बात करें या यूपीआई पिन क्रिएट करने की बात करें तो वो सभी में ये कार्ड शामिल था। लेकिन इस कार्ड का जो है सही उपयोग नहीं हो रहा है क्योंकि इसका पिन ही नहीं बन पा रहा है, एटीएम पिन। ये कार्ड जो है यहाँ देखिए कार्ड स्टेटस ऑन दिखा रहा है, लेकिन इस कार्ड से ना पेमेंट होता है किसी भी, या अगर आप कहीं पे मनी भी ऐड करेंगे या कहीं से मान लीजिए फ्लिपकार्ट वगैरह से शॉपिंग भी करेंगे तो इस कार्ड से पेमेंट फेल्ड हो जाता है। पेमेंट डिसलाइंड बाय बैंक दिखाता है, यानी कि बैंक ने पेमेंट को डिसलाइंड कर दिया है। मेरा ऑलरेडी एक जो है फिजिकल कार्ड है और ये जो है एक वर्चुअल कार्ड है जिसका नंबर वगैरह भी सभी सीवीवी वगैरह जितना भी डिटेल है वो फिजिकल डेबिट कार्ड से पूरा ही अलग है। तो इस डेबिट कार्ड का मेन मुद्दा था कि ये जो डेबिट कार्ड है आप कहीं भी शॉपिंग कर सकते हो आप लोग और यूपीआई पिन क्रिएट कर सकते हो, लेकिन यूपीआई पिन के लिए एटीएम पिन बनाना ज़रूरी होता है। तो उसके लिए अगर हम यहाँ से पिन जनरेट वाला सेक्शन पे क्लिक करके अगर इसका एटीएम पिन बनाते हैं तो वो नहीं बन रहा है, फेल्ड दिखाता है या आ, कुछ भी मतलब अजीब प्रकार का दिखाता है जिसमें वेरीफाई ही नहीं हो पाता है। क्योंकि देखिए मेन जो है ये बैंक का अभी तक फुल अपडेट नहीं आया है, अभी सिर्फ कार्ड अप्लाई हो रहा है और आपको सिर्फ शो कर रहा है। यहाँ से मैनेज कार्ड पे देख के आप शो कर सकते हैं कि आपका कार्ड जो है आपको मिला है, लेकिन इस कार्ड से कोई भी पेमेंट वगैरह डिटेल वगैरह नहीं हो रही है। वो कब होगा ये आपको बैंक की तरफ से वेट करना पड़ेगा कोई भी इन्फॉर्मेशन आने के बाद ही। अभी सिर्फ कार्ड सभी को दिया जा रहा है और ये कार्ड फ्री है, अभी इसके लिए ना कोई चार्ज लग रहा है ना ईयरली फीस है, कुछ भी चार्ज नहीं है। लेकिन मैं ऐसा भी नहीं बोलूँगा कि ये चार्ज नहीं लेगी, हो सकता है एक साल बाद या छः महीने बाद या तीन महीने बाद ही कोई नोटिस जारी करके अब बैंक जो है इसके चार्ज लेने लगी कि वर्चुअल कार्ड को आपको पचास रुपया या सौ रुपये चार्ज करना पड़ेगा और हो सकता है ईयरली फ़ीस भी लगा दे। तो अभी इसका तो कोई भी चार्ज नहीं है, अभी फ्री है अभी, और ये कार्ड कोई भी यूज़ भी नहीं हो रहा है अभी फ़िलहाल। इस कार्ड का ना ही पिन बन रहा है ना ही कुछ चीज़। अगर एटीएम पिन बनता है उसके बाद ही आप लोग यूपीआई पिन बना सकते हो। अभी सिर्फ ऐसे ही वर्चुअली कार्ड ऑन है, एक्टिवेट है। आप कार्ड नंबर वगैरह सीवीवी वगैरह देख सकते हैं। अगर किसी भी वेबसाइट वगैरह पे पेमेंट करने की कोशिश करें तो ये पेमेंट जो है फेल्ड हो जाता है, बैंक डिसलाइंड कर देती है, क्योंकि अभी कार्ड सक्सेसफुली वेरीफाई होके नहीं लॉन्च की गई है, सिर्फ एक ऐसे ही कार्ड को लॉन्च करके सिर्फ दिखा दिया गया है। मतलब ओरिजिनली इसका जो काम होना चाहिए, जैसे कि आप अदर्स बैंकों के अगर कनारा बैंक या स्टेट बैंक के वर्चुअल कार्ड से आप लोग पेमेंट वगैरह करें या मनी ऐड वगैरह करें, वो पूरी तरह से सही तरीके से काम करता है। लेकिन सेंट्रल बैंक का अभी फ़िलहाल ठीक तरीके से काम नहीं करा है। जैसे ही न्यू अपडेट आता है मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा कि इस कार्ड से पेमेंट स्टार्ट होने लगा है या एटीएम पिन वगैरह बनने लगा है। अभी फिलहाल इस कार्ड का पिन वगैरह कुछ भी नहीं बन रहा है। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं आपके अगले इन्फॉर्मेशन के साथ।